नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल Gyan The Knowledge में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं हिंदू धर्म से जुड़ी हुई नई नई जानकारी को रोज़ प्राप्त करना और ज्योतिष व वास्तु के उपायों को जानना, तो कृपया हमारे चैनल Gyan The Knowledge को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी चैनल के माध्यम से हम हर रोज़ आपके लिए नई नई जानकारी लेकर आते रहेंगे। आज हम बात करेंगे काली मिर्च के छह चमत्कारी उपायों की। छोटी सी दिखने वाली काली मिर्च न केवल सिर्फ हमारे शरीर को बीमारियों से दूर रखती है, बल्कि इसका उपयोग हमें अनेक प्रकार की बाधाओं को भी दूर करने में कर सकते हैं। ज्योतिष शास्त्र में काली मिर्च से संबंधित अनेक ऐसे उपाय बताए हैं जो आपके घर में उपस्थित नकारात्मक ऊर्जा को दूर कर सकारात्मक ऊर्जा का संचार करेगी। आज हम आपको काली मिर्च से जुड़े छह ऐसे उपाय बताने जा रहे हैं जिनका असर बहुत जल्दी होता है और ये उपाय हर प्रकार की बाधाओं को नष्ट करते हैं। पहला है, काली मिर्च मात्र एक खाने में प्रयोग होने वाले पदार्थ तक ही सीमित नहीं, बल्कि ज्योतिष शास्त्र में काली मिर्च को शनि ग्रह का कारक वस्तु कहा गया है। यदि किसी मनुष्य के ऊपर शनिदेव की ढैया या साढ़े सत्ती का प्रभाव हो तो उसे काले कपड़े में थोड़ी सी काली मिर्च और कुछ पैसे दान करने चाहिए। इस उपाय से शनिदेव का प्रकोप जल्दी ही शांत होता है और ये एक सिद्ध उपाय है। दूसरा, अगर आपका कोई कार्य बनते बनते रुक जाता है अथवा आपका कोई कार्य लंबे समय से अटका हुआ है तो ज्योतिष शास्त्र में इसका एक बहुत ही सरल सा उपाय है। घर से बाहर निकलते समय घर के मुख्य द्वार पर काली मिर्च रखें तथा बाहर जाते समय इसके ऊपर पैर रखकर बाहर चले जाएं। परंतु इस बात का ध्यान रखें कि काली मिर्च पर पैर रखने के तुरंत बाद पुनः घर में प्रवेश ना करें, क्योंकि इससे उपाय का उल्टा प्रभाव पड़ सकता है। तीसरा, यदि आप धन की समस्या से परेशान हैं तो काली मिर्च के पांच दाने लें और उन्हें अपने सिर पर से सात बार वार लें। इसके बाद किसी चौराहे या किसी सुनसान स्थान पर खड़े होकर चारों दिशाओं में चारों दाने फेंक दें। इसके बाद पांचवें दाने को ऊपर आसमान की ओर फेंक दें। इसके बाद चौराहे से पुनः लौटते वक्त पीछे लौटकर आप ना देखें। माना जाता है कि इस उपाय से अचानक धन प्राप्ति के योग बनते हैं।
चौथा, घर में बुरी शक्ति का यदि वास हो तो इसे दूर करने के लिए आप पाँच ग्राम हींग, पाँच ग्राम काली मिर्च तथा पाँच ग्राम कपूर को मिलाकर उसका पाउडर बना लें तथा उसके बाद उस चूर्ण के राई के बराबर गोलियाँ बना लें। अब इन गोलियों को दो बराबर हिस्सों में बांट लें। एक हिस्से को सुबह के समय घर में जलाएँ और दूसरे हिस्से को शाम के समय घर पर जलाएँ। ऐसा करीब तीन दिन तक दोहराएँ। इस उपाय से घर में लगी हुई सारी बुरी नज़र उतरती है और घर में वास करी बुरी शक्तियाँ दूर होती हैं। पांचवा है, यदि आप घर में, यदि आपके घर में अक्सर कोई ना कोई व्यक्ति बीमार रहने लगा है या घर में छोटी सी बात को लेकर भी बहुत बड़ा क्लेश हो जाता है तो ये सब नकारात्मक ऊर्जा के कारण होता है। ज्योतिष शास्त्र में नकारात्मक ऊर्जा को दूर करने के लिए एक बहुत ही सरल उपाय सुझाया गया है। ऐसा करें, काली मिर्च के सात आठ दाने लें तथा उसे एक दिए में रखकर किसी कोने में जला दें। इससे घर की सारी नकारात्मक ऊर्जा नष्ट हो जाएगी और घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होगा। छठा है, यदि आप किसी भी प्रकार के शनि दोष से पीड़ित हैं तो भोजन ग्रहण के दौरान भोजन में खाते समय अलग से नमक या मिर्च ना गिरें, बल्कि इसके स्थान पर काला नमक अथवा काला, काली मिर्च को प्रयोग में लाएँ। इस उपाय को करने से शनि का पूरा प्रभाव आपके ऊपर से कम होगा। तो धन्यवाद दोस्तों, ये थी काली मिर्च के छह चमत्कारी उपायों की जानकारी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो कृपया इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल Gyan The Knowledge को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए और मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। नमस्कार।